अस्सलाम अलेकुम फ्रेंड्स आई होब कि आप सब खेरे से होंगे तो आज हम पॉलिटिकल साइंस के सबसे ज्यादा इंपोर्टेंट और मोस्ट रेपेटिट क्वेस्टन को सॉल करेंगे चले मैं आपको यह एविडेंस दे दू कि यह बहुत ज्यादा रेपेट हुआ है यह देखें 2021 में यह देखें 2021 यह इसका question number 2 है sorry question number 3 वाट इस देखें बिट्विन रोसुल्स नोशन अफ देट अफ नेचर और देट अफ होवस एंड लोग यह 2021 का हो गया आप गूगल पर सर्च भी कर सकते हैं उसके लावा बाकी question अच्छा यह देखें उसके लावा 2020 यह देखें 2020 यह इसका question number 4 है आप इसको दियान से देखें critically analyze the social contract theory of Hobbes, Locke and Russo ठीक होगे यह भी same question है उसके लावा आप देखें 2017 यह देखें CSS political science paper 1 इसका question number 2 compare and contrast the difference political philosophies of Hobbes and Locke how are these philosophies implemented in present day political system and policy making मैं आपको past paper इसलिए दिखा रहा हूं ताके आपको question में समझने में ज्यादा दिल्चस्पी हो और आप अच्छे तरीके से इसकी त्यारी कर सकें इसके इलावा यह देखें critical examine the concept of Hobbes and Locke about social conduct यह 2015 का है 2015 चलें इसको close कर देते हैं इसको भी अच्छा चलें अब मैं आपको इसको simple wedding में इसको soul करके दिखाता हूं सबसे पहले हम इसको देखते हैं Thomas Hobbes यही इनकी तरतीब है इसी हिसाब से इनकी date of birth है सबसे पहले Thomas Hobbes इनकी बर्थ हुई उसके इनकी date of wise मैं बता रहा हूं इनके बाद जोन लोक हैं यह देखें यह जोन लोक हैं ठीक हो गया इनकी नेक्स जो फिलोसफर है वो है जीन, जैक्विस, प्रुसो इन्होंने एक दूसे से next काम किया है ठीक हो गया तो इसी हिसास मैं आपको इसकी simple wedding में आपको समझा देता हूं आपने यह नहीं देखके परेशान ही हो जाना कि इतना ज्यादा data है ठीक हो गया सबसे पहले जो यह तीन साइंटिस्ट है इनका कमाल यह इन्होंने सबसे पहले थोमस होब्स ने इस चीज की इस चीज का आगास किया थोमस होब्स ने क्या किया जिस तरह फिजिक्स को न्यूटन जो है साइंटिस्ट उनका क्या काम है फिजिक्स में वो फिजिक्स के एगजा फादर समझे जाते हैं ठीक हो उनकों सबसे ज्यादा फिजिक्स में काम किया उन्होंने किस तरह काम किया उन्होंने पहले द्रयात किया यह चीज क्यों हो रही है यह कैसे है यह सब कैसे हो रहा है किसी भी चीज के यह गौर्मेंट को हम क्यूं अबे करते हैं ठीक हो गया हम पलीसीज को क्यूं फालो करते हैं और हमें कब तक इसकी इसके फॉल रूल्स को फालो करना चाहिए ठीक हो गया फॉमस होब्स जो थे ये उदर के जो मोनारकी थी ये फ्रांसिसी थे ये जो उदर के मोनारकी थे उनके साथ इनके क्लोज इगलेशन्स थे जो प्रिंस थे उनके ये ट्यूटर भी थे इस तरह इनके मोनारकी के साथ भी वाबस्तगी थी चलो ये होगी इनकी सिंपल से इंट्रोड़क्शन चले हम चलते हैं इन्होंने एक बुक लिखी उसका नाम था लेवाइथन उसमें उन्होंने क्या चीज डिसकस की उन्होंने कहा कि as a state of nature state of nature किया किसे है कि कुदरती हालत में जो एक state होती है उसकी क्या इन्सान की क्या हालत होती है कि जो कुदरती हालात में हर आदमी दूसरे आदमी के साथ जंग हालते जंग में होता है ठीक हो गया और इस तरह उसकी लाیफ जो होती है solitary nasty poor, British and short होती है कि उसको कोई पता नहीं होता कि लाइफ है कब तक होगी क्योंकि इतने ज्यादा लड़ाई जगड़े होते हैं गुर्बत की जिंदगी होती है और आप इनको मजीद ये मैं आपको मजीद इसको उर्दु में इंडिस्टेंड नहीं करता है मुझे इंगलिस में इसकी त्यारी की है पूर नास्टी सॉलिट्री तनहा जिस तरह होता है ब्रुटिश के कुदरती हालत में हर आदमी की दूसरे आदमी के साथ जंग हालते जंग में होता है वो ठीक हो गया और इसकी जो लाइफ होती है वो बहुत शॉर्ट होती है पूर नास्टी और ब्रुटिश होती है ठीक हो गया ये हैं इनका कंसेप्ट ओफ स्टेट ओफ न होते हैं यानि के चीजों को समझने वाले होते हैं अखल होती अन में शाओर होता है Next उन्हों का procedure क्या ł歌 को स्टेफट ओफ नेचर में ये तमाम लडाई-जगड़े होते हैं यार जो bunny बाशाओर बंदा है ये कुशिशिय करेगा ये स्टेट ओफ नेचर से बाहर化 लेकिसे तरीके से इसको यहां पर अमन हो, स्कून हो, इंसाफ हो, तो किस तरह होगा, तो तमाम लोग एक मिलकर एक सोशल कंट्रैक्ट थियोरी बनाते हैं, वो क्या होती है, वो आपस में एक एगरिमेंट करते हैं, कि हम चैने एक गौर्मेंट, तमाम लोग अपने तमाम जो हैं, हकूग, एक गौर्मेंट एलेक्ट करते हैं, उसको अपने तमाम हकोग दे देते हैं, ठीक होगे उग्यां, सवाइए अपने जिन्दा रहने का ख, यानि कि सवाइए जिन्देगी के हक लीus तो तेदेंगे, ता कि वो तमाम इन हमारे हकोग उसको सेकिर करें, और एक मल बाष्शाहद को दीदी क्योंकि आपको बताया था है, इनके बाष्शाहद के साथ, लिंक की लिंक थे जो रूलिंग जो मुनार्की थी, अनके साथ, इनके पुराने तालुकात थे, कैूंकि फैमिली, रिलेश्शन भी थे इनके तूर bending. यह थी इनकी social contract theory मैं आपको फिर repeat कर दूँ उन्होंने का state of nature में हर बंदे दूसरे बंदे के साथ आदमी के साथ हालते जंग में होता है और जिंदगी बहुत ही बेसुकून होती है शोट होती है और पूर होती है लेकिन लोग बाशाओर होते हैं तो वो इसे state of nature से बाहर आने की कोशी करते हैं ठीक हो बाहर आने के लिए वो आपस में एक मौाहदा करते हैं कि चले हम किसी बंदे को sovereign appoint करते थे यानि कि हाकिम मकरर कर देते हैं तो उस हाकिम को वो तमाम अपने हकूग दे देते हैं दे देने से मुराद यह नहीं कि उनके हुकूग खतम हो गए यानि कि उनके life उस और liberty हो गया और इसके लाव प्रॉपर्टी हो गया तो तमाम हुकूग स्टेट के पास चले जाए तो स्टेट उनको सेक्यूर करती है तो उसके बाद उनके का कि स्टेट को वो कब तक उबे करेंगे वो तब तक उबे करेंगे जब तक कि स्टेट उनकी जान की दुश्मन नहीं बन जाती यानि कि जब तक वो सोवरन यो हुकूमरान उनको जान से मारने तक नहीं पहुंच जाता है या उन्हें कतल करने की दमकी देता है या कतल करने तक पहुंच जाता है तो उस हालत में वो सिरफ वो सिरफ बगावत कर सकते हैं Otherwise किसी भी हाल में वो बगावत करने का हाक को उनके पास नहीं है सिटिजन्स के पास ठीक हो गावा चले ये तो हो गया अच्छा उसके लावा वो बाशाहत के हाक में इसलिए भी थे कि इसमें हुकमरानी सिरफ वो सिरफ फर्द वाहित के पास होती है क्योंकि ज्यादा लोगों के पास उसने का गए गोर हुकमरानी होगे तो उससे भी जगड़ा होगा ये आगर आपको मेरी कि में भी एंडरस्टेंडिंग ना लगे कि मैं क्या समझा रहा हूँ तो आप इसको सिंपल वर्डिंग में इदर से लेकर स्टेट अफ नेचर से ये स्टेट सोशल कंट्रैक्ट थेवरी तक बलकि यहां तक एंडरस्टेंड की सिंपल से चार से पांच लाइने हैं बहुत इवर्डिंग में यह देख लिए को वार उफ एवरी मैन अगेंस्ट एवरी मैन इन विज दा लाइफ उफ मैन इस पूर नस्टी बूटिश सॉलिटरी एंड शॉर्ड ठीको अच्छा इसी तरह इसी को अगर आपने समझ लिया तो बाकी की तमाम आपको समझ लग जाएंगी इसलिए मुझे ज्यादा टाइम लगा इनको समझाएंगे जॉन लोग ने किया जॉन लोग ने भी सेम यही चीज़ है कि आप इसको वीडियो को रोकर भी अंडिस्टेंड कर सकते हैं जॉन लोग की एक बुक है टू ट्रीटीज ओन गॉर्मेंट यह इनकी बुक है यह आपने याद रखने हैं इस तरह बुक्स की वह भी हम सी क्यों पूछ सकते हैं अच्छे इनके स्टेट ऑफ नेचर में उन्हों ने क्या कि आप लोगों की किस तरह उनके रहन से होता है पीसफुल होते हैं पीसफुल होते हैं असिस्टेंसी करते हैं एक दूसरे के साथ मुच्छ और इसके इलावा गुडविल होते हैं और सेल्फ प्रिजर्वेशन होते हैं जोन लोग ने बिलकुल इसके मुखालिफ का के अपनी थियोरी पेश की उन्होंने का कि स्टेट आफ नेचर में लोग पीसफुल होते हैं एक दूसरे के साथ तामन करते हैं अच्छी होते हैं और अपनी जिन्दगी का भी धियान रखते हैं और दूसरों के साथ भी कॉपरेट करते हैं अच्छा यह तो इन्होंने बिलकुल इनके उपजिट कर दे इसी तरह साइंसी को कहते हैं एक बंदा नजरिये पेश करता है नेक्स्ट आने वाला जो साइंटिस्ट है उसका रद करता है यह उसको मजीद तसी देता है उसमें मजीद चेंजिंग पेश करता है इन्होंने बिलकुल इसमें उपजिट बात की तो इन्होंने उपजिट क्यों का चलें इसको अभी देखते हैं उन्होंने का के जो स्टेट ऑफ नेचर होती हर बंदा इसमें पीसफुल होता है कॉपरेटिव होता है तो उसमें फिर मामलात कब खराब होते हैं उन्होंने का के जब सुरी यह मैं नेक्स पेश कर दो अच्छा इन्होंने का के यह चीज होती है प्यूपल रूल बाइ लाफ नेचर नो वान कें हाम एन्यवन और एवरीवन हैस राइट तो लाइफ अच्छा इन्होंने का के जब स्टेट ऑफ नेचर में जब हर बंदा लाफ नेचर उसको अपने मर्जी से इंटर्प्रेट करता है तो उन्होंने कंफलिक्ट पैदा हो जाता है तो उसको मैं मजीद सिंपल वर्णे में समझाने के कोशी करता हूं क्योंकि इंग्रिश में लिखा होगा मुझे इसको उर्दू में समझाने में थोड़ी दिक्कत पेशारी अच्छा उन्होंने का कि स्टेट ओफ नेचर में जिस तरह स्टेट ओफ नेचर होती इस तरह एक नेच्रल ला भी होता है नेच्रल ला क्या होता है नेच्रल ला क्या होता है नेच्रल ला से मुराद है कि हम सब को पैदा करने वाला यानि कि हमारा खालिक अल्ला आज़ज़ वजव जल है और सिर्फ वोह दॉहि हमारे ये तमाम हुकुक ले सकता है। ंज़ हमंसे Chili नहीं ही है कि हम से हमारे खुकुक ले सके। तो इस तरह ने ने कहा के इसीतर ला ला उस नेचर होता है। ला नेचर क्या होता है। कि हर बंदा अजाद होता है अपने जिन्दगी में अपनी प्रॉपर्टी रखने में और इस तरह अपनी लाइफ लबर्टी एंड यही दर में अच्छा होता है लेकिन जब हर बंदा क्योंकि इन्सान जब एक सुसाइटी में रहते हैं तो आपस में उनका इखतलाफ हो जाता है और मोस्ली उनका प्रॉपर्टी पर होता है तो जब उनका अपस में कन्फलिक्ट पैदा हो जाता है तो वो लाफ नेचर को अपनी मर्जी से इंप्लिमेंट करते हैं तो हर बंदा क्याता है मेरा नहीं हम लिए और के सा है। उन से आपस में किपलिक्ट पैदा हो जाता है। और वो state of nature घुर से state of war में चले जाते हैं। state of war किसे हुए कि रहते हैं। уп responsors are दॉज़़ं कि आती है। जिसे हम कहते हैं state of war। तो यहां पर फिर वही बात हुई, वह कोशी करते हैं कि भई हम इस दमनी से निकलें, यहां पर ला और्डर काइम हो और जस्टिस मिलें, उसके लिए वापस में एक एग्रिमेंट करते हैं, उसे काते हैं सोशल कंट्रेक्ट थे और यह नहीं किता हैं, पिछले थॉमस होबस कि तो वो क्या कंट्रेक्ट करते हैं? वो कंट्रेक्ट करते हैं कि हम एक मजोर्टी रूल की बेस पर हम गवर्मन्ट बनाते हैं जिसमें तमाम लोगों की मरजी हो, और तमामarin लोगों की हकोमत है जिस्स लाइक डेमोक्रेसी , जो लोग को बैसिकली डेमोक्रेट ήταν कि स्टिसी की के तो हम लाज इन ही लोगों के पूट है जोन लोग हो गया उसके लावर रूसू हो गया मॉन्टैस्कू हो गया चलें यह बात की बाते हैं अच्छा पूस्टेट ऑफ वार से निकलने के लिए एक एग्रिमेंट करते हैं उसे करते हैं सोशल कंट्रैक्ट थियूरी उसमें मज मजोर्टी सेक्यूर्ट था नैच्रल रायल्स लाइफ लबर्टी और प्रॉपर्टी और जो लोगों की बनाई की गवी गवर्मेंट होती है रूल मजोर्टी रूल होता है वो लाइफ लबर्टी और प्रॉपर्टी को सेक्यूर करती है अच्छा रिवोल्ट अच्छा उसको उबे करेंगे और जब वो उनके लाफ नेचर को इंप्लिमेंट करने में नाकाम हो जाएंगे यहां पिर लोगों के साथ नाइंसाफी करेंगे तो यह उन लोगों पर फर्ज हो जाता है कि वो अपने रूलर को खतम कर दें यहां तक उन्होंने लिखा के किल भी कर दें या रिप्लेस कर दें यह होगी तीहोरी जॉन लोग की नेक्स आजयां जीन जैकुस रोसो उनने उनसे भी आगे एक स्टैप गए ठीकाट उनने का कि स्टेट आफ नेचर में जो आदमी होते हैं लोग होते हैं वो ब्लीस होते हैं, इसोलेटीड, पीसफुल, टीमिड, मियूट, एंड, नो वरी ओ, फूचर, ठीक होगा, सबसे पहले इनका मैं एक मशूर इनकी कहावत है, Man is born free, but everywhere he is in chains, वो कहते हैं, आदमी आजाद पैदा होता, लेकं देखा ये जाता है, कि हर जगा वो पबंदियों में जकड़ा हुआ है, यहार जगा वो गुलामी में है, तो ये आजादी के बहुत बड़े अलमबरदार थे ये जनाब, इनकी बुक है, इनकी दो ऐसे थे, ये लेकिन तनहा होते हैं, ठीक हो गया, वो खमोश होते हैं, और उन्हें फ्यूचर की भी परेशानी होती है, ठीक है, इनकी दोनों के बिल्कुल आपजिट का, इनकी ना तो कहा कि हालते जंग में होते हैं, ना इनकी का कि बहुत कॉपरेटिव होते हैं, ठीक हो गया, इनकी का कि कॉपरेटिव भी नहीं होते और ना ही आपस में लड़ते जगड़ते हैं यानि कि तनहा रहना पसंद करते हैं और ना ही इने फ्यूचर की कोई परिशानी होती है चलें देखते हैं अच्छा है इनोंने का के फिर स्टेट अफ नेचर में तो ये तमाम सुकून भी था खुश्छाली भी थे और ना इन लोगों को फ्यूचर की कोई परिशानी है तो प्रश्ट का पैदा हुआ जब पहले शक्स ने ये दावत कर दिया कि ये फलाँ जमीन का टुकड़ा जहां पर वो रहता है कि ये मेरा है ये मेरी प्रॉपर्टी है और दूसरे लोगों ने भी उस पर यकीन कर लिया यहां से वो कहते है प्राइवेट प्रॉपर्टी का कंसेप्ट पैदा हो गया तो जब हर बंदे ने अपनी प्राइवेट प्रॉपर्टी रखने की बुन्यार डाल दी हर बंदे ने ये प्राइवेट प्रॉपर्टी रखना शुरू कर दी तो इस तरह property base उनके लिडाई जगड़े शुरू हो गया, conflict पैदा हो गया, तो इस तरह वो state of nature से state of war में चले गए, किस वैसे प्राइवेट property की वैसे, ये देखे, property के शुरू दिन से जगड़े हैं, ये आज की नहीं बात, social contract theory, वो कहते हैं फिर लोग वो state of war से निकलने के social contract theory बनाते हैं social contract theory के तहद वो क्या करते हैं वो कहते हैं rich people जो होते हैं business class जो हुते है lead class जो होते हैं यो दूसरी लोगों को काईल कर लेते हैं कि भई हम चलें लोगों के हकुक की हफाद़ करने के लिए हम एक government बना लेते हैं और वो कहते हैं को चलें भी तो हमारे पास है नी चले लाइफ ही सेक्यूर होगी चले इस तरह हम गॉवर्मट को एलेक्ट कर लेते हैं तो फिर वह मिल कर एक observant bina लेते हैं गॉवर्म官 कौन बनाते हैं रिच पिपल बनाती है और जिर्भ जब रिच पिपल गॉवर्मन बनांगे तो हो म José When He करेंगे अपनी wealth को अपनी copperty को औरस अपने इमफात के लिए bursts के लिए वो काम करेंगे इस तरह वो फिर एक independence ॊ और, inequality को ये फजा काइम हो जाएगा एक इन इक्वाल्टी करेंडेंडन्स, तो गरीब जो तो फिर वो जब state of war फिर हो जाएगी तो वो कहें के के नहीं यार अब हम क्या करें अब हम इससे तो अच्छा था कि हम state of nature में ही अच्छे थे ना यह private property का concept आता ना अपस में यह इस तरह का government बनाते ना ही rich people हम पर rule करते और ना ही इस तरह inequality or dependence वाला issue होता तो यहाँ पर मस्ला यह काइब हो गयर ना तो वो पीछे तो जा नहीं सकते यहीं रहते हो उनोंने peace कैसे कायम करना है और अपने हुकू कैसे हासिल करने है तो यहाँ पर उनोंने एक मजीद थेयोरी दी जिसने कहा उनने general will general will किसे कहते है general will कि कहते है तो तो ये दे नीड सेम राइट्स जनरे विल में क्या करते हैं वो कहते हैं तो रिच और नाई पूर इसमें रिच पूर तमाम लोग मिक्स हो जाएंगे यानि के कानून बनाएंगे जिस तरह हमारे इस तरह होता है डेमोक्रेस कंट्रीज में होता है यह जो हमारे पार्लेमेंट होता है ठीक हो गया डेमोक्रेटिक स्टेट्स में वो यह जिनल विल काम हो रहा है यह इन्हीं लोगों के कंसेप्ट दिये हुए है जिन पर आज पार् नायसाफी हो जाएगी अच्छा तो इससे नायसाफी क्यों नहीं होगी वो इस तरह नहीं होगी कि तमाम लोग जब स्टेट को राइट दे देंगे वो तो स्टेट तो वो खुद ही लोग बनाएंगे तमाम लोग उसके कानौन बनाने में शरीक हो गये वो कानौन खुद बना या इंडिया में कहीं पर भी जो पास जो लाग करती है। वो Legislation करती है। अगनली को झाद करती इस तरह कानून के इन लोगों ने बनाया, वहा के जो सीटीजन, वहा की पापुलेशन है, उन लोगों ने कानून बनाया, उनको इंप्लिमेंट करती है, एक्जेक्टिव, और इनको इंटरिप्रेट के कौन करती है, जुडिशरी, इस तरह सब से अपर लेवल हो गया, सब से ज्यादा स्ट्रॉंग कौन होगे, वह लोग जो लाब बनाती है, ठीक होगे, इस तरह का कि जनरल विल में तमाम लोग अपने जो राइट्स हैं, वह स्टेट को देते हैं, इंक्लिडिंग लाइफ, लबर्टी, एंड प्रॉपर्टी, ठीक होगे, वह खुद ही लाब बनात हैं, एज़ा मजोटी, ठीक होगे, अगर कोई लाब बनाते हैं, उस दस लाख में साथ लाख लोग एक कानून पर मुत्विक हो जाती हैं, और जब वह कानून मुत्विक हो जाता है, तो वह हमारा ही कानून बनाया होता है, तो वह हम किसी गौ़र्मेंट को नहीं फालो करते हम खुद को फालो कर रहे होते हैं, तो इस तरह उन्होंने का जनरल विल थियूरे में, के लोग अपने ही कानून बनाकर उसी को फालो करते हैं, इस तरह उनके लाइफ लबर्टी और प्रोपर्टी सेक्योर हो जाती है, और अगर वो, इसमें तो रिवोलुशन का कंसेप्ट कि खतम हो गया कि बगावत का, क्योंकि जब उन्हें को लगेगा कि फुला कोई चीज सही नहीं है तो वो उसको लेजिजलेशन करके कानून को चेंज कर लेंगे, इसली, तो यह इनका बहुत ही कमाल का कंसेप्ट है, जनरल विल, जनरल विल मैं आपको फिर समझा दो, सिंप बगाता है। People decide to give all their rights to general will. Obeying general will is like obeying oneself. So people are as free as in state of nature. Laws are made by people on the basis of general will. A government is appointed by the people to enforce the general will. Government has only executive and judiciary functions. Laws are made by the people. Hence, they follow the laws made by themselves. They are free and equal as in state of nature. You can write about it here. There is no intention. They are free and equal as in state of nature. So, in the state of nature, which are free and equal, they are equal. But they can be more than their rights to their rights. For their rights to their rights, for their rights to their rights. They can be secured by their rights. And the property can be secured. If you haven't subscribed yet, then kindly subscribe. And if you like this video, you can discuss your friends with your friends. And your friends with your friends and friends with your friends with your friends. Thank you. Allah Hafiz. Allah Hafiz. झाल झाल